Hello friends, welcome to learn with me. My name is Param. I hope you all are doing well. Guys, आज की वीडियो में हम इंग्लिश के एक और एडवांस स्ट्रक्चर के बारे में डिस्कस करेंगे, लर्न करेंगे, जो हम अपनी डेली कॉन्वर्सेशन में यूज़ कर सकते हैं। गाइस, कुछ ऐसे सेंटेंसेस आप भी अपनी डेली कन्वर्सेशन में ज़रूर बोलते होंगे, जैसे तुम्हारे कहने पर उसने सच बोला, मेरे कहने पर वो पार्टी में गया, हमारे कहने पर ही उसने काम शुरू किया, अपने दोस्तों के कहने पर उसने यह कविता लिखी। सो गाइस, के कहने पर इंग्लिश में हम इसे दो तरीके से लिखते हैं। फर्स्ट जो वे है वो है at someone's behest. At someone's behest. चलिए देखते हैं सेंटेंसेस में इसे कैसे यूज़ करते हैं। सो गाइस, ऐसे सेंटेंसेस को बनाने के लिए सबसे पहले आप यूज़ करोगे एट समवन्स बिहेस्ट, फिर यूज़ करोगे कॉमा, फिर यूज़ करोगे सेंटेंस जो किसी भी टेंस में हो सकता है। सो गाइस, जो समवन है वो चेंज हो जाएगा अकॉर्डिंग टू सेंटेंस, मतलब जिसके कहने पर काम हुआ है समवन की जगह पे हम वो वर्ड यूज़ करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, मेरे कहने पर एट माई बिहेस्ट, हमारे कहने पर एट आर बिहेस्ट, उनके कहने पर एट their behest, तुम्हारे कहने पर एट योर बिहेस्ट, उनके कहने पर या उसके कहने पर हिज और हर आ जाएगा, रॉबर्ट के कहने पर, सुमन के कहने पर जो भी नाम है फिर रॉबर्ट्स बिहेस्ट, तो मतलब ये चेंज हो जाएगा। सो गाइस, जो नेक्स्ट भी है के कहने पर, उसमें हम लिख सकते हैं at the behest of dash, at the behest of dash. चलिए देखते हैं कैसे यूज होगा। सो गाइस, ऐसे सेंटेंसेस को बनाने के लिए सबसे पहले आप यूज करोगे सेंटेंस जो किसी भी टेंस में हो सकता है, फिर यूज करोगे at the behest of dash, मतलब at the behest of someone. Someone again change हो जाएगा अकॉर्डिंग टू सेंटेंस जो भी आप कहना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मेरे कहने पर at the behest of me, हमारे कहने पर at the behest of us, उनके कहने पर at the behest of them, तुम्हारे कहने पर at the behest of you, उसके कहने पर at the behest of him और हर, और अगर नाउन है तो at the behest of Robert, at the behest of Suman, Rahul. According to structure जो भी आप बोलना चाहते हैं आप इसे चेंज कर लोगे। चलिए एग्जाम्पल्स की हेल्प से समझते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है, तुम्हारे कहने पर उसने सच बोला। At your behest he told the truth. At your behest he told the truth. मेरे कहने पर वो पार्टी में गया। At my behest he went to the party. At my behest he went to the party.
हमारे कहने पर ही उसने काम शुरू किया। At our behest he started working. At our behest he started working. अपने दोस्तों के कहने पर उसने यह कविता लिखी। She wrote this poem at the behest of her friends. She wrote this poem at the behest of her friends. So friends, ये था आज का स्ट्रक्चर विद एग्जाम्पल्स हमने सीखा। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा, आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो please like and subscribe my channel for more content. Next मिलते हैं न्यू वीडियो में न्यू स्ट्रक्चर के साथ। Till the time all the best, good luck, bye bye.